नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मैं Rakesh Pathak शिवानी चैनल में आपका स्वागत करता हूं। और इस चैनल पे हम लोग ज्योतिष ज्ञान के नाम से हमने सीरीज चलाई है, जिसमें शुरू से लेके और अंत तक, मतलब अंत तो कहीं ज्योतिष का होता ही नहीं है, लेकिन कोशिश की है कि बेसिक से लेके एडवांस तक ज्योतिष पढ़ाने की। आप लोग पढ़ सकते हैं इस चैनल के ऊपर, SHIVANI ASTRO चैनल इसका नाम है। अभी हम लोग गोचर के बारे में स्टडी कर रहे थे पीछे कुछ वीडियो से, और आज हम लोग शनि के गोचर में पढ़ेंगे कि शनि का गोचर जो होता है वो किस तरह के फल प्रदान करता है मनुष्य को, उसके क्या फल होते हैं, उसके बारे में हम लोग स्टडी करने की कोशिश करेंगे। तो शनि का गोचर अगर आपकी जो जन्म राशि है, जहां पे आपका जन्मकालीन चंद्रमा है चार्ट के अंदर, कुंडली के अंदर, अगर उसी भाव में गोचर करे शनि, जिस भाव में आपकी चंद्रमा जिस राशि में है उसी राशि में जन्मकालीन चंद्र राशि से ही गोचर से शनि भ्रमण करे, तो ऐसे में किसी की कष्ट की संभावना होती है, स्वास्थ्य बिगड़ने की संभावना होती है। ये हमें ध्यान रखना है अगर वो इस तरीके से गोचर करता है। अगर शनि जन्मकालीन राशि से, जहां पे जन्मकालीन राशि है उससे दूसरे भाव में गोचर करे, तब तो संतान कष्ट होता है, धन का नाश होता है और अशुभ फल मिलते हैं। यानी जो भी दूसरे भाव से संबंधित फल हैं, वाणी का है, वाणी अच्छी नहीं रहती या वाणी पे काबू नहीं रहता, या भोजन का है, भोजन आपको ठीक से पचता नहीं है, प्रॉब्लम होती है, या जमा धन का है तो जमा धन में खर्चा होना शुरू हो जाता है, ये सारे अशुभ फल हो जाते हैं अगर शनि जन्मकालीन राशि से दूसरे भाव में गोचर करता है। जहां पे आपकी जन्मकालीन राशि हो उससे शनि तीसरे भाव में गोचर करे तो आपका गोचर बहुत अच्छा होता है, आपको नई नौकरी मिलती है, लाभ मिलता है, छोटे भाई बहनों से प्रेम बढ़ता है, आपकी हुकूमत बढ़ती है, आपके जो नीचे काम करने वाले लोग हैं वो आपका सम्मान करते हैं, आप पराक्रमी होते हैं, अगर आप खेलकूद में इंटरेस्टेड हैं तो आप खेलकूद में सक्सेस होते हैं। यानी तीसरे भाव से संबंधित रिजल्ट जितने भी हैं वो सारे अच्छे मिलते हैं। शनि जन्मकालीन राशि से चौथे भाव में गोचर करे तो वो अच्छा नहीं होता। तो चौथे भाव के फल यानी मन में अशांति रहेगी, घर का सुख नहीं रहेगा, आपको घर से बाहर भटकना पड़ेगा, धन नाश रहेगा, वाहन लेने की संभावना नहीं होगी। अगर वाहन आपने ले लिया तो हो सकता है उसमें कुछ प्रॉब्लम हो जाए, मकान ले लिया तो मकान में कुछ लीगल प्रॉब्लम्स हो जाएं। तो इस तरह की चीजें होनी शुरू हो जाती हैं अगर शनि जन्मकालीन राशि से चौथे भाव में गोचर करता है। और शनि जन्मकालीन राशि से पांचवें भाव में गोचर करता है तब क्या होता है? तब भी देसी फल होता है, संतान से द्वेष होता है, नाना प्रकार की चिंता होती है, शांति नहीं रहती। जो भी पांचवें भाव से संबंधित फल हैं, अगर शेयर लॉटरी में आपने पैसा लगाया तो उस पैसे के डूबने के पूरे पूरे चांस बन जाते हैं। सट्टा में पैसा लगाया तो पैसा डूबने के चांस बन जाते हैं। ऐसे में नहीं लगाना चाहिए अगर शनि का गोचर जन्मकालीन राशि से पांचवें भाव में हो। तो ये सब चीजें ध्यान रखनी पड़ती हैं हम लोगों को। जन्म राशि से शनि का गोचर यदि छठे भाव में हो तो वो शुभ फल देता है, आपके रोग दूर करता है, आप शत्रु पर विजय प्राप्त करते हैं, आपका ऋण खत्म होता है, आप किसी कंपटीशन में पास होते हैं। अगर कोई कंपटीशन आप देने जा रहे हैं तो उस कंपटीशन में आपको श्योर एंड सर्टेन सफलता मिलती है अगर शनि का गोचर जन्म राशि से छठे भाव में हो। और जन्म राशि से शनि का गोचर यदि सातवें भाव में हो तो पीड़ाकारक होता है, वैवाहिक जीवन में प्रॉब्लम क्रिएट करता है, स्त्री से कलह करता है, अनेक प्रकार के भय उत्पन्न करता है, व्यर्थ की यात्राएं होती हैं। यात्राएं तो होती हैं क्योंकि सातवें भाव से आप विदेश यात्रा भी देखते हैं, लंबी यात्रा भी देखते हैं, तो यात्राएं तो आपकी होंगी लेकिन वो सब व्यर्थ की यात्राएं होंगी, उनसे आपको शुभ फल नहीं मिल पाएगा। इसी प्रकार से शनि का गोचर यदि जन्म राशि से आठवें भाव में हो तो भी पूर्ण शुभ फल मिलता है। और आठवें भाव के जो फल होते हैं, जैसे कलह होती है, पीड़ा होती है, मृत्यु कारक कष्ट होता है, लंबी रोग होने की संभावना हो जाती है, मित्रों से मित्रों से आपको प्रेम नहीं मिल पाता, धन की विशेष हानि होने की संभावना आपकी हो जाती है, रोग होने की संभावना आपको हो जाती है, इस तरह की प्रॉब्लम हो जाती है। या अगर शनि जो है गोचर में जो जन्मकालीन चंद्र राशि है उससे आठवें भाव में गोचर करे, और जन्मकालीन चंद्र राशि से शनि यदि नवे भाव में गोचर करे तो भी अच्छा नहीं माना जाता। तो उस केस में नवे भाव से संबंधित रिजल्ट, यानी आपका मन धर्म में नहीं लगता, धर्म कर्म के कार्यों में मन नहीं लगता आपका, पिता से आपकी इतनी अच्छी नहीं बन पाती, पिता से कुछ ना कुछ आपका मन मुटाव रहता है, चाचा मामा से भी मन मुटाव रहता है, ये सब प्रॉब्लम होती है। आपके गुरुओं से आपकी नहीं बन पाती है ठीक से, ये सब प्रॉब्लम जो हो जाती है, जो नवे भाव से संबंधित प्रॉब्लम आपको दिखाई दी। दशम भाव में शनि यदि गोचर करे चंद्र राशि से, जन्मकालीन चंद्र राशि से दशम भाव में अगर शनि गोचर करता है तो वह गोचर भी अच्छा नहीं होता।
आप कोई काम शुरू करेंगे वो सक्सेस नहीं होगा, आप कोई प्रोजेक्ट शुरू करेंगे उस प्रोजेक्ट पे आपको सफलता नहीं मिलेगी। आप ऑलरेडी कहीं काम कर रहे हैं, कर्म कर रहे हैं, आपका प्रमोशन ड्यू है तो आपको प्रमोशन नहीं मिल पाएगा। तो इस तरह की समस्याएं आपको होनी स्टार्ट हो जाएगी। और यही शनि यदि जन्मकालीन राशि से ग्यारहवें भाव में गोचर करता है तो वो बहुत अच्छा होता है, आपको लाभ मिलता है, आपकी सभी इच्छाएं पूर्ण होती हैं, आपके बड़े भाई बहनों से आपके रिलेशंस बहुत अच्छे बनते हैं, उत्कृष्ट कीर्ति और शुभ फल प्राप्त होते हैं। जो भी ग्यारहवें भाव से संबंधित फल हैं वो आपको अच्छे प्राप्त होते हैं। ऐसे में यदि आप किसी फॉरेन कंपनी से जॉइंट वेंचर करें तो आपको सक्सेस मिलती है। और यही शनि जब जन्मकालीन चंद्र राशि से बारहवें भाव में गोचर करे तो आपका जीवन थोड़ा व्यर्थ रहता है, अननेसेसरी खर्चे आपके होते हैं, हॉस्पिटल एक्सपेंडिचर आपके होते हैं, कष्ट की प्राप्ति आपको होती है, शत्रुओं द्वारा आपका धन नाश होता है। ये सब समस्याएं आपको होनी शुरू हो जाती हैं, जो भी समस्याएं हम बारहवें भाव से देखते हैं। तो ये था शनि का गोचर। आगे मैं आपको राहु के बारे में कुछ बताऊंगा। तो आशा करता हूं यहाँ तक आपको समझ में आया होगा। समझ में आया तो काइंडली लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। कोई कहो चीज पूछनी हो तो कमेंट्स कर सकते हैं। बाकी सब्सक्राइब या लाइक जरूर कीजिएगा, उससे मोटिवेशन बढ़ता है। और हम लोग एक क्लास शुरू करने जा रहे हैं एडवांस astrology की, जो लोग इंटरेस्टेड हैं वो लोग भी ज्वाइन कर सकते हैं। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।